What's up everybody and welcome back to another video आज हम लोगे से कहले वाले माइंक्राफ्ट और आज माइंक्राफ्ट के अंदर हम लोगे एक फैक्टरी बनाने वाले तुम लोग को अबिसली पताए कि मेरा माइंक्राफ्ट के अंदर सबसे फेवरेट चीज है रेडस्टोन मतलब यार जो चीज़े तुम नॉर्मली हाथ से करोगे अगर वो चीज तुम रेडस्टोन के साथ आटोमेटिक कर सकते हो तो वाइंक्राफ्ट के अंदर रेडस्टोन तो है ही पर रेडस्टोन के साथ साथ हमारे पास आज मशीन भी है फॉर एक्जामपल ये वाली मशीन अब अगर तुम ये वाली मशीन को देखोगे तो यहाँ पर मस्त वाला गन पावडर आ रहा है यहाँ पर मस्त सैंड आ रहा है और इन सैंड और गन पावडर को ये ऐसा हाथ उठा के इनके अंदर डालता है जो by the way ये एक crafting machine है इसके अंदर चीज़े craft हो रही है और यहाँ पर डालने के बाद जैसे सब कुछ डाल कर हो जाए उसके बाद ये जो machine है ये machine craft करके एक TNT बना कर यहाँ पर छोड़ेगी और I think so ये machine का जो भी आवाज आ रहा है machine अभी काम कर रहा है मतला machine TNT बना रही है और any moment यहाँ पर एक TNT बहार आ चुका है TNT बहार आते यहाँ TNT को उठाएगा उठागे conveyor belt के उपर रखेगा conveyor belt से सीधर TNT हमारे यहाँ पर आएगा फिर यहाँ इस TNT को उठाएगा और उठागर इसके अंदर रख देगा और यहाँ पर मैंने लिटरली इतने सारे TNT अल्रेडी जमा कर लिया है और तुम्हों देगे सकते हो कि यह वारा जो test world है इस world है मैंने बहुत सारे अलग अलग चीज़े बनाई है पर हम लोग अभी एक नए world में चलने बाले है नए world की शुरुवात करने वारे और उस world की अंदर हम लोग आज एक बहुत ही खतरनाक सा machine बनाने वाले है इस पिछला minecraft का world देकर तुम लोग समझ चूके होगे कि हम लोग आज minecraft के अंदर क्या क्या कर सकते है Minecraft के default redstone से हम लोग बहुत सारे farm बना सकते है पर हम लोग सब चीज़ को automation नहीं कर सकते है जैसे कि अगर मुझे कुछ चीज़ क्राफ्ट करके चाहिए हम लोग उसको redstone से नहीं कर सकते है पर हम लोग machines के साथ यहाँ पर कर सकते है तो आज हम लोग यहाँ पर क्या करने वाले हम लोग आज यहाँ पर एक machine मनाने वाले जो machine हमारे लिए bread बनाएगी अब यह चो machine है यह machine सब कुछ खुच से करेगा यह machine सबसे पहले wheat होगाएगी फिर wheat को harvest करेगी harvest करने के बाद wheat को craft करके सीधा bread बनाके हमें output देगा मतलब अगर यह machine हमारे minecraft के world के अंदर हो तो हमें bread का कोई tension ही नहीं होगा सीधा हम chest खोलेंगे हमारा bread हमारे chest के अंदर पहले से तयार Alright guys तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले हमें बनाना है एक power source Alright guys तो अभी यह जो mod है यह mod को लेकर मैं कल सुबा से बैठा हूँ तो मुझे अभी थोड़े बहुत चीज़ें इसकी बारे पता है मुझे थोड़ा बहुत इसको use करना आता है पर मुझे exactly भी तक आता नहीं है यह तो अगर मैं यहाँ पर एक cog wheel लगा दू उसके ओपर मैं hand crank लगा दू तो अभी अपना बंचुका है एक साधारन सा हाथ वाला machine पर हम इसको normally हाथ से यूज नहीं करने वाले है इसलिए हम एक power source बनाना है तो I think हम लोग बनाने वाले सबसे simple power generating machine जो की है the water wheel अब water wheel क्या है हमने school में पढ़ा ही है hydro हाइड्रो क्या बोलते है उसको वो जो होता है ना पानी से वो जो भी होता है वो बनता है ना पानी से हाँ वही वाला हम लोग हम लोग हाँ वही बनाने वाले तो इसको बनाने के लिए हमें कुछ चीज़े चाहिए जैसे कि हमें गलास चीड़ाई टाकि पानी आसे रैंडम ली कही भी नाब है तो सबसे पहले हम लोग गलास का एक चोटा साथा टावर बनाएंगे तीन ब्लॉक का और उसके से तो इसे पाइने को इसाफ्ट भूपना दों, तो यह एक वालती पानी ली रहा है, सो यह पानी को गएर नी चैस सोना हो चुका है और अगर मैं यहाँ पर एक इसको कहा कहते है शाफ्ट लगा दू तो यह शाफ्ट ठिल रहा है और इसी के साथ हमारे पास energy produce हो रहा है अब यह जो पानी का जो ऐसा बहर है न इसको पहला बंद कर लेते हैं हमनी चाहते पानी यह से रैंडमली बहे ओशेट मीं को यहाँ से भूली क्या था मैं अगर बहर है तो बह आच्छे बहरये यहाँ से बंद कर दूगा पानी यहाँ से पीछे चे आजये तो आइस family by चले गा तो यस-ईस का स्पेड जानने का यहां पर रिचार को पहर bahर मैं स्पीड इमिलो इन चैनिंश गोगल्स और अगर मैं सिंजीनिय ज्म्य को आथ करते 20 дорपी हैं तो दोठ़ को तोड़ते ають speed is 16 rpm तो कि प्रावल्लम की बात है ने, इसको इतना है रखते हैं अगर टेंशन की बात नहीं है बट मैं सोच रहा हूँ, what if अगर हम लोग side by side ऐसे और भी लगा दे मतलब यार देगो, पानी तो बहे ही रहा है तो क्यों ना थोड़ा और पानी बहाया जाए तो ये हमारा पानी बहाने का यंत्र बन चुका है और इसके बाद यहां से हम लोग खोड़ा और पानी डाल देंगे और अब भी चेक करतें इसका speed क्या है I don't think इसका speed कुछ खास बड़ा होगा इसका speed उतना ही है, मतलब अम लोग दो दो मोर्टर लगा यह फरक नहीं बढ़ता है यह काम करते हैं, इसको तोड़ देते है अच्छा, इसका 12 है इसका 16 कैसे, इसका 12 कैसे बे दोनों के हाँ तो सेम पानी बह रहा है अच्छा, यहां बे कुछ ऐसा पानी बह रहा है रुख जाओ हाँ, यह भी 16 पे आ गया ओके ओके गाईस, कुछ तो चुगार है मुझे नहीं पता पर फिलाल अभी यह दोनों जो वील है यह दोनों वील स्पिन हो रही है दोनों वील इदम 16 के स्पीड में मस्त स्पिन हो रही है तो हमारे पास अभी पावर जेनरेट हो चुका है तो बाई दरे गाईस, क्या तुम लों को बादो में कि अपना चैनल है ना यह 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स के बहुत ज़्यादा करीब है मतलब अपने को सिर्फ 6 मिलियन के आसपा सब्सक्राइबर्स चाहिए तो नीचे गाईस एक लाल रट का सब्सक्राइब बटन है अगर तो उस बटन को दबाऊगे तो यह जो डाइमर प्ले बटन है यह ना ऐसा दिखरा है तुमको आसमान में उड़ रहा है मेरा हाथ के उपर यह एक डाइमर प्लेवर फट से मेरा हाथ के उपर आके गिर जाएगा वेट किसका कर रहे हो जल्दी सब्सक्राइब करो और अगर तो ने बिटा किस वीडियो को लाइक करो आज की वीडियो का लाइक गोल रखते हैं 50,000 लाइक का तो यह रहा हमारा basic power source अभी जो हम लोग जितना भी machine बनाने वाले वो सारे machine के लिए हमें जो भी power चेह उसका हम लोग लेने वाले यहाँ से तो अभी हमने हमारा power का सब कुछ सौट कर लिया है अभी हमें चालू करना है हमारे farm को बना रहा तो इस पूरे farm में सबसे पहले हमें क्या चाहिए सबसे पहले इस farm के अंदर हमें चाहिए एक wheat farm मतलब literally एक wheat का farm हम लोग को wheat उगाना है अब ये जो farm है इस farm को automatically बहुत सारे process करने है सबसे पहला इस farm को automatically उसको plow करना है हो के साथ दूसरा इस farm को अपने आप seeds को plant करना है तीसरा इसे उस seeds को bowl meal डालना है और चौथा ये सारे जो wheat उगेंगे उसको harvest करना है और harvest करके इसको आगे भीजना है तो हम लोग सबसे पहले थूड़ा सा दूर जा करना ये इसको 3 block high कर लेते हैं और यहाँ पर हम लोग लगाना चालू कर देंगे हमारे grass blocks इनी grass blocks के उपर हमारा पूरा wheat उगने वाला है और I think so इतना काफी होगा ये कितना लंबा होगा बाइस ठीक है और ये I think so इतना length इसका काफी होगा तो अब ही हम लोग जल्दी चलके इसको पूरा भर लेते हैं basically मैं क्या कर रहा हूँ मैं एक grass का platform बना रहा हूँ जिस platform के उपर हमारा सारा automatic wheat लगनेया काम होगा मैं बस उमीद कर रहा हूँ आज की वीडियो आधे लोग के दिमाग के उपर से ना चले जाए क्योंकि यार ये चीज समझना थोड़ा मुझे पता है मुझे खुद को समझने में एक दिन गया है बट आई होप सो तुम लोग को समझ रहा है मैं क्या कर रहा हूँ आज के वीडियो होग alright गाईस तो हमारा ये platform यहाँ पर बन चुका है अभी हमें यहाँ पर वो machine बनाना है जो machine ये सारा काम इसके उपर करने वाला है मतलब है जो machine है वो wheat को harvest भी करेगा seed को लगाएगा भी और साथ-साथ bone दालेगा पर उससे पहले मुझे यहाँ पर एक track बनाना है जिस track के उपर ये machine चलेगा तो यहाँ पर सबसे पहले ना मैं इसको एक आइरन का बॉडर दे देता हूँ ताकि थोड़ा सा सुन्दर सा दिखे और समझ में किधर है तो अभी हो हरे मैं से पुरा खो जा रहा है समझ में नहीं आ रहे है किधर जमीन है किधर प्लाटफॉर्म है तो यहाँ पर लिटरली बहुत सारे चीज़े है हमारे पास यहाँ पर गियर बॉक्सेस है हमारे पास क्लच है हमारे पास यहाँ पर मेकैनिकल बेल्ट है हमारे पास क्रशर्स है हमारे पास यह यह कॉपर के फ्लूइड वॉल्फ अगरा बहुत चीज़े है और अगर मैं सच बता हूँ तो मुझे अभी तक ये नहीं पता कि इसमें आधी चीज़े कर दीक है पर हमें जो जो चीज़े चाहिए मुझे उनके बारे में पूरा पता है तो हम लोग जो यहाँ पर track बनाने वाले उस track के लिए हम लोग use करेंगे एक gantry carriage और साथ में एक gantry shaft तो जो gantry carriage है gantry carriage gantry shaft के उपर चलता है और जो shaft है उस shaft को हम लोग जिस तरह बनाएंगे gantry carriage बिल्कुल उसी तरह आगे पीछे move करने वाला है तो सबसे पहले में वह एक चीज़ मार्किंग करना है मेरे को यहाँ से 8 block पीछे mark करना है तो वो हो गया 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और फिर हम लोग उसके बाद इसको ऐसे कर देंगे और फिर हमें आगे भी 8 block mark करना है 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और यहाँ पर हम लोग ऐसे mark कर देंगे क्योंकि हमारा जो machine है वो 8 blocks के size का होने वाला है इसलिए जब यह machine start होगा वो 8 block पीछे यहाँ पर spark होगा और फिर हो machine पूरा इस grass patch के उपर से जाकर जब यहाँ पहुचेगा उसको 8 blocks और चे ताकि वो इसको पूरा पार करके यहाँ पर पार को सके तो हम लोग सबसे पहले यहाँ पर लगा देंगे हमारा gantry shaft यह लग गया अपना gantry shaft basically जो gantry shaft यह ना track की तरह है जिसके उपर हमारा gantry carriage है वो काम करेगा और शिट गाइस मैं अब एक चीज़ रिलाइस कर रहा हूँ हमें इसको दोनों side में इतना बड़ा करने का जरूरत नहीं था कोई भी एक side में काफी होता तो I guess हम लोग अभी वो ही करेंगे हम लोग इसको यहां से तोड़ देंगे और यह जो बाकी का जो जगा है इसको हम लोग यहां से मस्त वारा तोड़ देंगे ऐसे और हमें अभी एक चीज़ करना है यह जो हमारा gantry shaft का एक side है हमें वो किसी भी एक side में एक gear shift लगाना है अब यह gear shift क्या करेगा यह जो gear shift है यह gear shift इस carriage को बताएगा कि इसे आगे जाना है या पीछे आना है तो अभी हम लोग हमारा gantry carriage को लगा देंगे जिसको हम लोग यहां पर end पे लगाने वाले अब यह gantry carriage आप लोग देख सकते हो यह इसके उपर ऐसा move करेगा तो यह gantry carriage लगने के बाद अभी हमें gantry carriage के उपर हमारा पूरा machine को build करना है तो अभी machine को build करने के लिए सबसे पहले मेरे को चाहिए एक linear chassis एक radial chassis एक deployer और मेरे को और क्या चाहिए मेरे को चाहिए हाँ मेरे को चाहिए एक mechanical plow एक mechanical harvester और इसके अलावा मुझे चाहिए super glue जो बहुत ही जरूरी चीज़े इसके बिना चीज़े आपस में नहीं चिपकेंगी और इसके बाद मुझे हमारा साधारन सा minecraft का chest चाहिए ओके तो मैं अभी जानता हूँ कि मैंने बहुत सारे चीज़े एक साथ ले लिए तुम लोग को बिल्कुल भी कुछ ने समझा मैंने क्या किया तुम लोग समझाता हूँ यह जो chassis होता है chassis basically क्या होता है जिसके उपर हम लोग machine को build करेंगे उसको कहा जाता है chassis उसकी आदावा जो deployer है यह deployer basically कोई भी action करेगा जो एक player कर सकता है मतलब हम लोग इससे seats को लगा सकते है और हम लोग इसी के साथ ही seats पर bone meal डाल सकते है उसके बाद है mechanical plow जो एक hoka काम करता है और हमारे पास है mechanical harvester जो crops को harvest कर देया काम करता है अब भी guys मैंने realize कि मैंने इसको थोड़ा सा गलत बना दिया पर कोई tension की बात नहीं है यह अच्छी ही बात है तो हम लोग क्या करें कि नीचे सबसे पहले एक ऐसा platform होना लेंगे और फिर हम लोग इसको ऐसे तोड़ देंगे यह एक बहुत ही important चीज़ जो मैं करना भूल गया था थो इसको तोड़ने के बाद हमारे पास यहाँ पर एक मस्सा swimming pool बन चुगा है इसमें हम लोग मस्सा पूरा पानी भर देंगे swimming pool की तरह अमीन अगर crop सुगाने तो पानी चाहिए ना में बिना बानी है कौन सा crop उखता है नूबडे की तरह माइंक्राफ्ट में farming करने चला था बिना पानी के ओके अभी इसके बाद हमें इसको उपर से पूरा grass block के साथ cover कर देना है होगी काई तो फाइनली हमारा platform तयार है हमने साइट से तुरह सा iron block लगा दिया तुरह सुंदरता उसको निहारने के लिए उसके अलावा हमने यहां पे grass block लगा दिया उसके नीचे पूरा पानी ही पानी है और अभी हमारा platform तयार है तो हमारा अगला step है यह machine को बनाना चालू करना तो machine को बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले हम लोग यहां पर लगाएंगे एक radial chassis तो तुम लोग को मैं chassis के बारे में इच्छी समझा तो चैसी के ऊपर न ऐसा मस तक कलर कलर आ जाएगा और उसके उपर हम लोग को लगा देंगे तो उसके साथ चिपक जाएगा और जो parts में piston head का texture नहीं है वहाँ पर हम लोग अफकोस कुछ चिपका नहीं सकते हैं तो यहाँ पर जो gantry काट है उसके उपर already यहाँ पर glue लगा वा है तो हम लोग यह बड़ा हमारा यह carriage होने वाला है उसके बाद हमें सबसे पहले लगाना है mechanical plow अब यह जो mechanical plow यह जो harvester रहें वह इनके उपर direct चिपक जाता है तो यह जो mechanical plow है यह क्या करेगा यह सबसे पहले यह जो पूरा field है इसको पूरा must वाला plow करेगा और उसके पीछे होंगे हमार linear chassis जिसके उपर हम लोग यहाँ पर लगाएंगे हमारे mechanical harvesters तो अभी हमारे machine में सबसे पहले यहाँ पर plow है उसके पीछे यहाँ पर harvesters है अब इसके पीछे हम लोग लगाने वाले हमारे दो deployers के set पहला set seat लगाएगा दूसरा set seat को bone meal करेगा और राइट तो यहाँ पर सबस linear chassis लगा सकते हैं अब यह linear chassis का अब से सही पर मता है क्या है अगर इस पूरे machine में सारे के सारे linear chassis हो तो वो literally एक block बन जाता है अब अगर मैं इसको तोड़वगा तुमको दिख रहा है पूरा अलग अलग दिख रहा है पर जैसे मैं यहाँ पर लगा दू इसको यहाँ लगा रेडियल चैसी क्यूंकि उस पर हमें चिपकाने है डिपलॉयर्स को डिपलॉयर्स यह हार्वेस्टर और प्लाव की तरह नहीं कि डालेकली इसके ओपर लग जाए इसको चिपकाने पड़ेंगे चैसी के ऊपर तो यहाँ पर लगा देंगे सूपर ग्लू के बाद इसके पर और जहाँ जहाँ दो जगा लग गया उसको तोड़के नहां लगा देंगे तो अभी इसके बाद हमें इन डिपलॉयर्स को कुछ इस तरह से यहाँ पर लगा देना है ताकि डिपलॉयर्स का जो हाथ है वो नीचे के तरफ पॉइंटेड हो और तुम लोगे डिपलॉयर में यह एक हाथ की तरह है यह ऐसा इसा वाला उंगली है यह हाथ की तरह है इसको अगर कुछी पगड़ा दोगे पगड़ भी लेगा और इसमें बता सकता हूं कि सिर्फ यही वाला ब्लॉक है इसी ब्लॉक को लेना और इसी ब्लॉक को लगाना और बाकी कोई ब्लॉक लेना अब guys these are deployers यह सारे deployers को चलाने के लिए हमें कुछ उस तरह से यहाँ पर एक डंडी डालना पड़ता है but I think यह direct काम कर जाएगा तो हम लोग अभी इसको थोड़ा सा और exchange कर लेते हैं यहाँ पर फिर यहाँ लगा देंगे super glue उसके उपर लगा देंगे तो यह जो हमारा deployer set one है वो seats को लगाएगा हमारा deployer set two है वो seats को bon mill करेगा और यह जो harvest है यह उनको खोदेगा ऊपे यार मैंने आपर इंको एक्स्टा क्यों लगा दिया नहीं थे अब रोडी तुम लोग सोचोगे कि रोडी यह जो सारे deployers है इन deployers को उनका supply कहां से मिलेगा और ये जो harvester है ये harvester चीज़ों को harvester करके कहां रखेगा उसके लिए guys हम लोग यहाँ पर डेर सारा super glue लगाने वाले है क्योंकि अभी हम लोग इसमें लगाने वाले है storage area अभी इसका जो storage area है guys ये storage area किसी के साथ भी अब ये सारा storage है ये सारा storage multi-purpose है मतलब जो harvester होगा वो भी storage के अंदर जाएगा जो bone mill हम लोग बहार से भेजने वाले वो भी इसी storage के अंदर जाएगा और जो seed वापस लगने वाले वो भी इसी storage के अंदर से आएगा और यहाँ पर जो deployers है ना अब ही हम लोग ना इस deployers को बताने वाले कि इनको किस चीज के साथ काम करना है तो सबसे पहले हम लोग यहाँ से थोड़ा सा bone mill ले ले लेंगे और यहाँ से थोड़ा सा seeds ले लेंगे तो हमारा जो पहला set है उस पहले set के filters में हम लोग लगा देंगे seed जिससे इनको पता हो कि इन्हें सिर्फ seed लगाना है इन्हें और कुछ नहीं करना है अबे आपस दे seed अबे seed आपस दे seed पकट लेता है, seed चोर ही है अगर मैं filter में seed नहीं डालू न तो उसको पता नहीं हो करना क्या है, वो कुछ भी करेगा ये machine को अगर गलती से एक block मिल गया वो गधा ऐसा block को ऐसा लगा देगा इसके उपर hold right, अभी जो पीछे वाला set है उसको हमें bone, अबे उसको हमें bone meal दिखाना है कि तू सिर्फ और सिर्फ bone meal के साथ धंदा गरेगा तू बाकी किसी को हाथ लगाएगा इसनी चेक है, done अब ये काम करते है, शुरुवात के लिए हम लोग यहाँ पर उपर के एक chest में पूरा भर देंगे bone meal और ये जो line है इस line में हम लोग भर देंगे seeds और जो हमारा ये वाला line है ये line के अंदर जो भी harvest होगा वो इसके अंदर आएगा तो अभी इसको चलाने के लिए हमें यहाँ तक power को पहुचाना है तो हमारा जो power source इधर है हम लोग इसको वहाँ तक लेकर जा सकते हैं जिसके लिए हमें अभी परिश्रम करना पड़ेगा तो सबसे पहले निकालते है shaft फिर निकालते है cogwheel फिर निकालते है large cogwheel फिर निकालते हम लोग हमारा vertical gear box और normal gear box और उसके बाजू में यहाँ पर एक छोटा cogwheel लगाएंगे अभी यह जो छोटा वाला cogwheel है इसका speed थोड़ा सा बढ़ चुका है यह देखो इसका speed is 16 rpm और इसका speed is 32 rpm और हम लोग इसको literally ऐसे multiply कर सकते हैं बट हमें करना नहीं चाहिए क्योंकि अगर हम लोग इसको बढ़ाएंगे तो इसका जो stress है वो बढ़ेगा और stress बढ़ने से यह जो machine यह काम करना बंद कर सकता है मतलब भाई इस game के अंदर पूरा engineering है guys अगर मेरा वीडियो को engineer देख रहा है तो मुझे बताओ मैं सही कर रहा हूँ गरत कर रहा हूँ क्योंकि मैं engineer नहीं हूँ और मैं literally यह चीजे ऐसे ही घुमा घुमा के सीखा हूँ game के अंदर आल राइट तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर एक shaft लगाने वाले फिर shaft के पीछे हम लोग गयर बॉक्स लगाएंगे और क्यां पर बिर स्थ्मिलर्ली हमें यहाँ पर भी गयर बॉक्स लगाना है जिससे हमें पावर को कुछ ऐसा लेकर आना है फिर लगेगा यहाँ पर एक और गियर बॉक्स इससे ऐसे आएगा और यहाँ पर लगेगा एक वर्टिकल गियर बॉक्स जिसके सामने एक नॉर्मल गियर बॉक्स नहीं तो तो हम ने ये सारी गियर बॉक्स के अपले कुछ आपले कुछ ऐसा गुभा फिरा करे हम यह पावर को इस तक लेकर आ चुके ओके तो अभी इसको चलाने के लिए हमें क्या करना है हमें यहां पर इसको पावर देना है और यह चीज चलना चालू हो चुका है यह प्लाट कर रहे बोन मिल भी कर रहे ओ भाई ओ भाई हवारा मशीन काम कर रहे guys हवारा मशीन काम कर रहे ओके फोलड़ ज़्यादा आगे चला गया इसको इतना आगे नहीं आना था अभी अगर हम लोग इसको बंद करतेंगे तो ये वापस return पीछे आ जाएगा और I think return आते आते ये थोड़ा और bone meal मारेगा बट ये चीज़ काम नहीं करेगा ये चीज़ तुम देख सकते हो ये बिल्कुल काम नहीं कर रहा है Harvester सिफ आगे जाते टाइम काम करता है I think so और मैं ना इसको थोड़ा सा पीछे के तरफ ले सकता हूँ तो इससे प्रूब हो चुका है कि हमारा जो मशीन है वो बिल्कुल काम करता है अभी तुम नहीं सोचोगे कि रॉनी ये तू इसको एक बार बार करने के जरूरत क्यों है ये देख रहे हो ये हरकत होते रहती है इसलिए मैं ने सामने एक प्लाव लगा दिया ताकि ये इसको प्लाव करता रहे और ये जिसको हर्वेस कर रहे है वहाँ पर नया सीट लगाते चाह रहे है भाई यार क्या मशीन है यार ये मशीन अपने को वैनिला माइनक्राफ्ट के अंदर क्यों नहीं मिलता है अब इसको फिर से पीछे ले लेते है ये चीज को रहा हम लोग बहुत ज्यादा फास्ट कर सकते हैं अब ये एक सेकेंड मेरे को एक चीज याद आया इस गेम के अंदर पावर बनाने का एक और तरीका है और वो है विंटमिल रुको यार विंदमिल का आइडिया मुझे पह और हमें चाहिए यहाँ पर कहीं तो था फैंस, यह रहा, वाइट सील, ओल्ड गाइस तो अभी हम लोग यहाँ पर ना एक विंड मिल बनाने वाले, और यह विंड मिल हमारा एनरजी का सोर्स बनेगा, तो यह जो वाटर वाला जो यह चीज है, यह उतना पावर जेनरेट नहीं कर पाता है, बड़ आए थिंक सो जो विंड मिल है, यह बहुत ज़्यादा पावर जेनरेट कर पाएगा, तो मैंने कल सुभाना गेम के अंदर एक रैंडम सा विंड मिल बनाया था, और हम लोग बिलकुल एक्जाटली वैसा ही विंड मिल बनाने वाले इस गेम के अंदर, तो विंड मिल के लिए सबसे पहले अपने को लगाने का एक विंड मिल का बेरिंग जिसको हम लोग उल्टा लगाएंगे, यूजरी तुम लोगों ने विंड मिल कुछ इस तरह से देखा होगा, पर हम लोग इस गेम के अंदर थोड़ा सा अलग टाइप का विंड मिल बनाएंगे, जो मुझे लगता है थोड़ा सा बेटर है, दिखता बेटर है, उसको ज़्यादा जगा भी लगता नहीं है, ब्लॉक्स को ऐसा उपर तक लगाने का है, अब ही अगर मैं इसको राइट क्लिक करू तो यह जो सेल चालो होघा है, अब यह जो विंड मिल भूम रहे है, बन इस विंड मिल में उतना एनरजी है नहीं, उतना पावर से बिंड मिल नहीं घूम रहे है, तो अभिए क्या गरनेगा हाँ, अपने को इस Windmill को थोड़ा और पावर देने के लिए क्या करनेका है, अपने को जो Windmill सेल है अपने को उसको बढ़ाने का है, तो थोड़ा सा इसा उपर भी बढ़ा लेंगे, और ऐसा जाइड में हम लोग उसको बढ़ा लेंगे, basically guys मुझे लगता है कि windmill का sail जितना बढ़ा हो उत्रा ज्यादा windmill पावर देगा बट tension की बात निये guys windmill से आता हुआ पावर को बढ़ाने के लिए हमारे पास एक खतरनाक सा trick है alright guys तो हमारा यामर विड्मिल बन चुका है अब ही अगर मैं इसको start करूँ तो ये windmill तुमको दिख रहा है कुछ ज्यादा ही fast घुम रहा है मतलब जो पिछले speed में घुम रहा था उससे ज्यादा fast घुम रहा है ये windmill आप देख सकते हो घुम रहा है उसके साथ साथ इस shaft के अंदर भी power आ रहा है तो अब ये जो windmill है ये 12 rpm का speed प्रेडूस कर रहा है हमें क्या करना है हमें इस windmill को और ज्यादा fast करना है तो और ज्यादा fast करने के लिए हम क्या करेंगे हम यहाँ पर लगाएंगे एक small cog wheel और यहाँ से थोड़ा से linear chassis उठाते हैं और linear chassis थोड़ा से इसको design करते हैं यह बन गया masa design अभी अगर तुम लोग इसको देखो तो यह spin कर रहा है 12 rpm पर अगर मैं यहाँ पर एक छोटा cog wheel लगा दू तो यह spin करेगा 24 rpm मतलब हमने यहाँ पर हमारा जो speed है उसको double कर दिया है अभी speed होना मुझे थोड़ा और डबल करना है जिसके लिए अपने को लगाना पड़ेगा यहाँ पर एक लार्ज cog wheel और हमें इसको ऐसे extend करके मुझे यहाँ पर लगाना पड़ेगा एक small cog wheel और इसके साथ यह जो हमारा speed है यह 48 rpm तग आचुका है और I think so हम लोग इसके speed को थोड़ा और बढ़ाएंगे तो यहाँ पर एक और लार्ज cog wheel उसके पीछे ऐसे एक और linear chassis और उसके ऊपर ए चोटा cog wheel जिससे हमारा final speed आ चुका है 98 rpm का तो अब ही अगर तुम लोग इसको इस तरह से देखो कि हमारे पास यहाँ पर output एक है 12 rpm का एक है 24 rpm का एक है 48 rpm का और ए इंजिनियरिंग लेसन चल रहा है इंजिनियरिंग का क्लासेस चल रहा है और यहाँ चीज करना है यह जो नीचे का शाफ्ट है इसको तोड़के ना हम लोग यहाँ पर एक लिवर तो अभी अगर मैं इसको आउन करू तो यह चीज पिन हो रहा है सारे cog wheels घूम रहे और अग पावर आगे जाएगा या ने जाएगा तो अगर हम लोग कर दिया हमारे सारे cog wheel स्पीन हो रहे हमारा इंजिन चालुए हमारा सब कुछ पावर जा रहे पर अगर में अन्क लिए तो यह सब कुछ बंद लो जाएगा तो अभी एक काम करते अभी ना इनको सब को ना ऐसा कर लग क detta से बहुत जयादा थाज हम्हारा मशीन ए इस मशीन को चलाने के लिए दो और सबसे ज्यादा समस्क्राइब कर देंगे चाहर यह और तो किया लगाएंगी वाद हमें यहां पर में पर एक बिक इहां जाई कर देए ऊधर एसला लगाने कानेगा तो यह चीज अभी काम कर रहे है तो अगर मैं इस चीज को on करूँ तो आप लोग देख सकते हो यह बहुत ज्यादा fast जा रहा है गाइस अगर तुम्हें याद है तो जब इस से connected था यह उतना fast नहीं जा रहा था पर अभी यह बहुत ज्यादा fast जा रहा है तो गाइस हमने हमारा जो engine उसको बना दिया है यह हमारा पूरा power generating source होने वाला है यह हमारे पूरे machine के लिए power generate करने वाला है तो अभी हमने हमारा farm बना लिया है अभी हमारा अगला step है कि इस farm से जो भी cheese harvest हो कर आएगा जो भी crop harvest हो कर आएगा उसको हमें conveyor belt से लेकर जा रहा है हमारे crafting के machine तक तो इसको बनाने के लिए हमें of course लगेगा shaft हमें लगने वाला mechanical belt तो उसकी अलावा हमें चाहिए ये portable storage interface जिसको मैं बुलाता हूँ तो चुम्मा डिवाइस क्योंकि ये ऐसे ऐसे चुम्मा देखे चीजे यहां से वहां ऐसे ची बाई क्या बाते कर रहा हूँ मैं तो ये सबने को ये सारे चीजे चाहिए और हमें of course चाहिए थोड़ा सा यहाँ पर एसे ऐसे अ कर massive कर लेंगे ऑनकर पेस को यहां करने चाहिएप से काम unser आपटाथ को एक यहां उसको ऐसे इस रहेता है और चुम्मा लेता है और चुम्मा लेके वहों ट्रांसफर करता है makes sense all right तो actually पता है मेरे को ना एक और चाहिए यह मुझे क्यू चेह तुम लोगो बात में बताऊँगा पर हमें यहाँ पर एक और ने इसको अभी ने बाद में लगा दे यह ने इसको लगा देते हैं अभी लगा देते लेकर हमें इसको कुछ इतना ऐसे एकजेंड करना है और फिर इसके ऊपर हमें लगाना है एक और पोर्टेबल स्टोरेज इंटरफेस जिसको हम लोग एक ब्लॉक के डिस्टेंस में लगा सकते हैं अभी जैसे यह आकर यहाँ पर रुकेगा यह अपना सारा जो आइटम से उसको ट्रांसफर कर देगा इसके अंदर तो अभी हमें इसके पीछे लगाना है एक तुनल होता है या फनल होता है I think so funnel or tunnel कुछ तो होता है तो हम लोग एक brass funnel ले लेंगे जिसको लगा देंगे इसके पीछे और yes exactly यह वही चीज है तो इसके बाद हमें क्या करना है इसके बाद हमें यहां से wheat लेना है और इस wheat को लेकर हमें यहां पर filter में लगा देना है तो जैसी यह चीज इससे connect करेगा यह exactly क्या कर रहा है यह जो funnel है यह इस इस चुम्मा डिवाइस को बोल रहा है कि इसके साथ चुम्मा लीजिए ठीके चुम्मा लीजिए पर चुम्मा लेने के बाद इसके पास जितना भी wheat है उसको बाहर फेकिए तो अभी बाहर फेकने के लिए हमें इसको ready करना पड़ेगा बाहर फेकने के लायक तो हमें लगाना है यहाँ पर एक shaft और पता है एक्शन में सोच रहा हूँ कि यहाँ पर इसको use करने के जगाना मस्सा से linear chassis use करते है ज्यादा मज़ा आएगा ओके तो यहाँ पर अपना linear chassis लग चुका है अभी हमें इसको थोड़ा सा ऐसे extend करना है extend करने के बाद हम यहाँ पर एक और shaft लगा देंगे और इन दोरों shaft को लगाने के बाद इनको connect करनेंगे mechanical belt से तो इसी के साथ यहाँ पर हमारा conveyor belt बन चुका है अभी इस conveyor belt के मदद से हमारे पास यहाँ पर जितना भी wheat harvest होगा वो सारा wheat harvest होकर इसके थूर निकल के सीधा यहाँ पर जाएगा तो इसको हम लोग यह side से ऐसे बंद कर देते हैं और अभी हमें इसको power करने के लिए हमें यहाँ से थोड़ा सा power लेके आना पड़ेगा तो हम लोग क्या करते हैं हम लोग यहाँ से ऐसे करके इसको लेकर आते हैं और इसको यहाँ पर ले आने के बाद हमें चाहिए gearboxes और फिर हम लोग gearbox को कुछ इस तरह से लगाएंगे और फिर gearbox से shaft को ऐसा और लेकर आएंगे आगे और यहाँ पर आने के बाद हमें यहाँ पर एक gearbox लगाना है और हमें यहाँ पर एक gearbox लगाना है जिससे यह चीज काम नहीं कर रहा है अब यार ऐसे लगाना है ओ येस ऐसे लगाना है और फिर इसको ऐसे मिल आए गरेंगी यह जो भी वीट हो यहार से आएगा और मैं सोच रहा हो इसको ने नीचे से लिए लिए तो नीचे लाने के लिए यहां पर एक और शाएसी लगा देंगे और फिर ना फिर 8 तोड़ा सा दूर जाकर हम लोग एक और चैसी भB मैं चैसी पस ऐसा ब्लॉक के लिए लगा रहो इसके ओपर हमें यहाँ पर एक और शाफ लगाना है फिरा मेकैनिकल बेल्ट को लगाना है यहाँ से यहाँ यह यहाँ यह आ नहीं रहा है इसका रहे एक एंगल होता है जो मुझे एक्जाइकली आइडिया है रही तो हम लोग न अभी अगर हम लोग इसके ऊपर एक वीट रख दे ठीक है अगर हम लोग बस एक वीट को इसके ऊपर ऐसे फेक दे तो यह कनवेर बेल्ट के तुरू होता हुआ सीथा यहाँ से नीचे इदर आ जाएगा और राइट गाइस तो हमारा जो बेसिक मेकैनिसम है जिससे यहाँ स चीज का यूज नहीं किया है वो है मेकैनिकल आम तो अभी हम लोग उसको यूज करेंगे तो उसको यूज करने के लिए हमें चाहिए यहाँ पर एक डीपो डीपो क्या करता है डीपो पे जितना प्रोड़क्ट उपर से आएगा वो सब कुछ आकर डीपो पर जमा हो चुका और इसको डीपो पर जमा करने के बाद हमें यहाँ से ऐसे चेंड ड्राइव चाहिए और फिर इसके बाद हम यहाँ पर एक ऐसे लगाना है और फिर इसके बाद हम यहाँ पर एक चेंड ड्राइव लगा लेंगे और थोड़ा से घुमाते ना यार वीट को थोड़ा से घु तो mechanical arm यह रहा, अब ही आप लोग इस mechanical arm को लेंगे, इसको लेकर हम लोग यहाँ पर left click करेंगे, यहाँ पर right click करेंगे, जिससे अभी यह चीज प्रोग्राम हो चुका है, कि इसको blue से चीज को उठाना, yellow पर रखना, इसको अब रख देंगे इसके उपर, और अभी अगर मैं क किसी भी चीज को यहां से फेक हूँ तो वह सीधा जाकर डीपो पे कलेक्ट होगा डीपो पे कलेक्ट होने के बाद एक सेकेड शेड इसको मैंने पावर ही नहीं किया है रुख जाए इसको पावर करना पड़ेगा गदे ऐसा मशीन बना रहा हो बिना पावर किये कि लोग के तो अपना मशीर का पावर वह से यहां तक आ चुका है अब मैं तो यह पर कॉबूल जैसे हुझ से चालू शो बड़े ठीक है थोड़ासा ऐसा ऐसा थोड़ासा शो बड़ा निकल इसको रखा है हम लोग ने वाप पे तो अभी अपना ये सब बन चुका है अब ही हमारा अगला स्टेप होता है क्राफ्टिंग तो क्राफ्टिंग करने के लिए यहाँ पर एक मस सा चीज़े इसको बुलाया जाता है दब मेकैनिकल क्राफ्टर कहा गया मेकैनिकल क्राफ्टर ओ ये रा मेकैनिकल क्राफ्टर ओ राइट तो हम लोग यहाँ से तो यह हमारा crafting काम करेगा मतलब इसको imagine करो हमारे crafting table की तरह जैसे crafting table में 9 blocks होते हैं हम लोग 9 boxes के अंदर कुछ भी रखके craft कर सकते हैं इसको बिल्कुल उसी तरह से use कर सकते हैं अगर हमारे crafting के अंदर 9 का recipe है तो हम लोग 9 रखेंगे अगर हमारे याप पर recipe 6 का है तो हम 6 रखेंगे बट bread बनानी के लिए हमारा safe 3 का recipe है तो हम लोग इसको 3 पर रखेंगे अभी अपने को ना एक wrench चाहिए इस wrench को लेके हमें इसको इस तरह से right आईसा नी करने का था आईसा रखने का था इसको control दबा के आईसा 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 तो अभी हमें यहाँ पर एक depot लगाना है depot लगाने के बाद हमें लेना mechanical arm जिसको लेके इन तीनों में left click करना है और इने को येलो करना है और इसको blue करना है और फिर इसे हमें place कर देना यहाँ पर तो अभी जो हमारा mechanical arm मेकैनिक अलाम बेसिकली क्या करेगा यहां से सामान को उठाएगा और इन में डाल देगा और इसके बाद हमें क्या चाहिए हमें चाहिए यहां पर एक ऐसा कोगवील और हमें चाहिए यहां पर एक वर्टिकल कियर बॉक्स जिससे यह चीज काम करना चालू हो चुका है उसके तो में लगाना है यहाँ पर कोउग विल और लगाना है कमें है अब यहाँ पर एक नोमल केर बॉक्स और यहां पर यहाँ पर इसको पावर कर दिया है यह जो पूरा belt है वो काम कर रहा है हमारा जो आ में वो काम कर रहा है तो धाइस हमारा वे यहाँ पर Crafter तैयार हो चुका है Crafter के end में हम लोग यहाँ पर लगा देंगे एक brass का funnel और इस funnel को लगाने के बाद हमें यहाँ पर लगाना है हमारा एक shaft जिस shaft को power करने के लिए हम लोग यहां से इसको लेकर आएंगे vertical gearbox लगेगा उसके नीचे लगेगा एक normal gearbox और यह आ गया shaft पे power और फिर इसके बाद हमें इसको कुछ इस तरह से drag करना है नई इसको यहां से नहीं करते हैं इसको हम लोग यहां से करते हैं और यह बन गया अगला shaft और इन दोनों के बीच में लग गया mechanical belt जिससे यह belt काम करना चालू हो चुका है यह belt ऐसे मास्त वाला यहां से सावान को लेकर जा रहा है और अभी इसका जो एंड है यहां पर अगर लगा दे तो यहां पर एक्जाक्ली हमारा जो ब्रेड है वो पूरा ब्रेड यहां से फार्म होके यहां से इस मशीन के थुरू क्राफ्ट होके इधर पहुचना चाहिए और राइट तो अभी एक काम करते हैं यहां पर अभी हम लोग धेर सारा चैस्ट लगाते हैं ओलर राइट गाइस तो अभी अपने क्या किया है हमने यहां पर ऐसे बहुत चैस्ट लगा दिये अभी इसको तुम लोग इमेर्जिन करो कि यह जो चीज़ें यह हमको दिख बिलकुल भी नहीं रहा है, यह हमारा ऐसा घर है, और यह हमारे घर के अंदर, यह हमारा स्टोरेज सिस्टम है, तो जितना भी साबान वहां से बन कर आ रहा है, वो हमें बस हमारे चैस्ट पे मिल जाएगा, अब हमें इसको ढूडने के लिए क यहां से चीज़े उठाने का है और यह जो पूरा काम है यह पूरा प्रोसेस बैगराउंड में आर्राम से चलता रहेगा अब हमें बस यहां पर एक मेकैनिकल आम लगा रहा रहा है जो बताने कि यहां से शामार उठाने का है तो गाइस अनफॉर्चुनेटली यह मेकैनिकल आम से यहां से चीजे उठाके वो चैस्ट के अंदर नहीं डाल रहा था पता नहीं क्यों क्या प्रॉबलम है बट मेरे को लग रहा है मैंने आज के लिए बहुत जादा दिमाग लगा लिया है मैं जादा दिमाग और लगाने न सब्सक्राइब अब लिए चैन बन चुका है अभी सबसे इंपोर्टन चीज करना बाकी है अब अगर मैं यहां पर आकर इसको आन करता हूं तो यह मशीन चालू अबसाइस ओ निए को T4 बुंख में कि सब चली और चलाओ वह इसको चीज़ दे रहा था है और ए झाले को हमेड थे आज में अ इन दाना चालू हो चूका है यहां से वीड आज दाना चालू हो चूका है और जाए पर जाएग को हमेरा सब्सकतर हैं को चली सरे यहांब है द्यारा शालू हो चुका है और यह वीट आपर जाएगा यहांसे ब्रैट बनके सालह बाहर हुआ है अबी ब्रैट यहांब कर यहांब का जो है अबी ब्रैट का इधर नहीं किरनेकाता कुछ तो गडबड है guys, कुछ तो गडबड है, देखना पड़ेगा, रुको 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 देखना पड़ेगा कुछ तो लफड़ा है, रुख जाओ, रुख जाओ, तकलीफ समझ ग, हमें क्या प्रॉब्लम है हमको यह पर फनेल, हमको यह पर दिपो लगानाए तो इससकी जगह हमें अस को इस तरह से लगनाएं डीपो बेहरा है और निकांट इसन यह जा यह एगाखा इगाईग अससराइव चान found okay okay sorry sorry my bad guys my bad apologies okay अभी अपने को अइसा इधर से mechanical belt लगाने का यहां तक alright alright अपना काब हो चुका है अपने को अपने को एक और चीज करने का actually पता है क्या actually अगर मैं इसको अइसा लगा दू तो नहीं तो तो अफकोर्स काम नहीं करेगा मतलब में डीपो लगाना ही पड़ेगा कोई बात है यहां पर हम लोग एक और mechanical arm लगा देंगे तो यह mechanical arm यहां से लेगा और यहां पर drop करेगा बस इतना साई काम करेगा यह mechanical arm और अभी अपको इसको ऐसे ऐसे करेट कर देना है तो गाइस अपना अभी पूरा machine काम करना स्टार्ट हो चुका है यह जो हमारा machine है वो यहां से wheat को लेगा इनके अंदर डालेगा एक एक करके और इनके अंदर डालने के बाद यह wheat यहां पर bread बन जाएगा जिसके बाद यह यह काम नहीं कर रहा है यह काम काई को नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने इसको लगाया ही नहीं है वेरी प्रो गेंप्लेरो अभे यार हगोडे बंदी की भी हद होती है क्या हगरों में आज यहां पर लगा देंके चेंड्राइव जिससे यह दोनों चालू हो जाएगा तो अभी हमारा प्रेट पर आने का मशीन काम कर रहा है यहां से वीट आ रहा है वीट आके सीधा प्रेट बदके हमारे इस चैस के अंतर जा रहा है यहां पर अभी एक और इंपोर्ड़न चीज करना बचा है यह जो मसीन है यह मशीन अभी currently manual पे गाम कर रहा है मतलब मुझे इसको manually on off करना पड़ेगा और तुम लोग दिखाता हो ये कैसे connect करके वीट छोड़ेगा जैसे इसके पास आएगा ये रुकेगा रुको रुको रुका भी नहीं लिया पर एक काम करते एक काम करते सबसे पहले सबसे पहले ये जो machine है ये machine को हम लोग automatic करते तो उसके लिए अबसे पहले हम लोग इसको यहाँ से तोड़ देंगे और अभी और हम लोग इसको भी इदर से तोड़ लेंगे था कि थोड़ा सा जगा हो जाए हमारे काम करने के लिए ठीक है तो अभी हम लोग को एक special चीज चाहिए जो मेरा बहुत जादा favorite इस game के अंदर वो है इसका advanced redstone तो यहाँ पर हमारे पास है redstone link और हमारे पास है redstone pulse repeater और हमारे पास है redstone pulse extender तो हमें यहाँ पर इन तीनों चीज की जरूरत है और इसके साथ साथ हमें चाहिए एक observer हमें चाहिए एक normal सा piston और हमें चाहिए थोड़ा सा redstone का dust तो सबस्वेर हम लोग क्या करेंगे हम लोग यह लेंगे redstone link को redstone link को हम लोग लगा देंगे इसके उपर तो यह redstone link basically क्या है redstone link है एक wireless redstone communicator जो हम लोग को Minecraft के अंदर चाहिए पर साला डाला इनी Minecraft के अंदर तो कोई बात नहीं हमने इसको यहाँ पर लगा दिया है अभी हमारे पास यहाँ पर फ्रिक्वेंसी के लिए दो रेस्टोन डाल देंगे और इसके बाद इसपे हम लोग शिफ्ट राइट लिक करके इसको हम लोग रिसीवर मोड पे लगा देंगे उसके बाद हमें यहाँ पर एक और रेस्टोन का लिंक लगाना है जिसमें हम लोग फिर से दो रेस्टोन के डस और अभी हमें इसको power देना है तो इसको power देने के लिए क्या करेंगे हम लोग यहां पर एक ऐसा observer लगा देंगे और observer के side में यहां पर हम लोग अपिस्टर लगाएंगे जो पिस्टर जैसे ऑब्सरोर के सामने आएगा यह जो remote यह Redstone के power को इस पे छोड़ेगा और ये चीज अक्टिवेट हो जाएगा उश्किया अपने को ऐसे बनानेगा था तो अभी हम लोग क्या करेंगे हम लोग लेंगे यहाँ पर एक Pulse Extender और हम लगा देंगे Pulse Extender को यहाँ पर काम करते हैं वो सीधा जाएगा हमारे Piston पर आज का वीडियो भाई बहुत कॉंपलिकेटर है मेरे को लग रहा है आज का वीडियो आधे लोग को समझ में नहीं आने वाला है ठीक है आई सब कुछ बन चुका है अभी अपने को क्या करने का है अभी अपने को काउंट करना है कि यह जो मशीन है इसको यहाँ से वहाँ तक जाने में कितना टाइम लगता है तो यह लग गया अपना रेस्टोन का एक लीवर और अभी मैं यहाँ पर फटा फट एक स्टॉप वॉच लगा लेता हूँ और इसको क्लिक करते ही स्टॉप वॉच को मैं स्टार्ट कर दूँगा अल्राइट स्टॉप वॉच चालू हो चुका है यह यहाँ पर सारा वीट दे रहा था और अभी यह आगे जाएगा और जैसे ही यह आगे एंड में आके रुक जाएगा मुझे वो टाइम को नोट करना है और यह रुक गया बिल्कुल 12 सेकेंड के आसपास ही आकर रुका है तो अभी अपने को क्या करनेगा है? अपने को इधर अना है और हमको इसको सेट करना है 12 सेकेंड पर और हमें इसको भी सेट करना है 12 सेकेंड पर और इसको मैंने 12 टिक पर लगाया था नूबड़े ऐसा All right. तो I think so. अब ही ये काम करने के लिए तयार है तो हम लोग जल्दी से यहाँ पर एक रेस्टोन का लिंक लगा देते हैं, इसको ready कर लेते हैं, और अभी हम लोग जैसे ही इसके आगे एक power छोड़ेंगे, यह automatically काम करना start हो जाना चाहिए, और रुको, shit में हागा एक चीज, मैंने इसको receive mode पर डाला ही नहीं, sorry, okay इसको डाल receive mode पर यह receive mode पर था ही नहीं, तो अभी जैसे ही अब लोग यहाँ पर कुछ प्लेस करेंगे, यह machine चालू हो चुका है, अभी यह machine सीधा आगे जाएगा, और जैसे यह machine इस end पर जाकर पहुचेगा, यहाँ से यह tick बंद हो जाएगा, और इसके बंद होते ही, यह machine पीछे व जाएगा, उसको डबल करना है मुझे ताइम, ओ yas, यह machine पीछे हा रहे, machine पीछे हा रहे, और machine पूरा पीछे आते ही यह, वापस आगे जाना चाहिए और ये machine आगे जाना चालू हो चुका है फ्लीस भाई प्लीस इदर आकर रुक के वाफस पीज़े जा प्लीस रुक के वाफस पीची टाइम पे जा आगया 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 ओ Stadt ओ येज गैस हम ने इस machine को उटमेटिक बला दिया है ओ नाइस अब यह जैसे यहाँ पर आके रुकेगा इसके बस एक सेकेंड में यह आएगा इसको चुमा देगा और सारा का सारा जो wheat इसने जमा किया है उसको यह यहाँ पर छोड़ देगा wheat जाएगा इसके अंदर wheat craft होके इधर बनेगा bread ब्रेड बनके ब्रेड इदर आएगा और हमारे चैज के अंदर G ducks हमारे लिए टाइरिक persons तयार है This is guys Mechanical Minecraft Minecraft में वे इन चीज डिफॉल्ट चाहिए Minecraft में ये चीजे डिफॉल्ट क्यू नहीं है ये चीजे Minecraft के अंदर डिफॉल्ट चाहिए तो गाइस इसी के साथ हमने बना दिया है हमारा पूरा का पूरा आटोमाटिक ब्रेड फार्म जिसमें हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है और हमने ये बहुत ही खतरनाक सा मशीन बनाया गाइस ये मशीन के लिए भाई I am very proud I am very proud कि हमने ये बहुत ही खतरनाक सा मशीन बनाया अभी आक्चुली इसमें हमें और भी चीज़े करनी है इसके अंदर जो बोन मील है वो बोन मील अक्चुली खतम हो जाएगा तो बोन मील को वापस दालने के लिए हमें आसपास एक स्केलेटन फार्म चाहिए और स्केलेटन फार्म से हमें सीधा बोन को लाके इसके अंदर छोड़ना है जिससे बोन मील इसके अंदर आता रहे है पर उसको अम लोग इस वीडियो के अंदर नहीं करेंगे जबसे में बताव एक लगे लिए रटकिरे बाई बाई